हाँ, मनोज के प्रति मेरी भावनाएं बदल गई हैं। वह मुझे वैसे ही अच्छा लगने लगा है जैसे तुम। मैंने उसे अपने सीने से भींच लिया। उशी, मैं तुम्हें अपने प्राणों से भी अधिक चाहता हूँ। तुम्हारे अलावा संसार में मैंने किसी को नहीं चाहा। मैं ये कदापि सहन नहीं कर सकता कि तुम किसी और को चाहो। मुझ पर तुम्हारा और तुम पर मेरा संपूर्ण अधिकार है। हम दोनों के बीच किसी तीसरे की उपस्थिति असंभव है। मैं रो रहा था। हाँ, मैं अपनी ज़िंदगी, अपनी धर्मपत्नी, जिसे संसार में शायद ही कोई पति अपनी पत्नी को इतना चाह सकता है जितना मैंने उसे चाहा था, सदा के लिए खो चुका हूँ। जागते रहो। मध्य रात्रि की निस्तब्धता को भंग करती सेंट्रल जेल के संतरी की आवाज़ और फिर पहले जैसी खामोशी। मैं जाग रहा हूँ। चार दिन पहले की बात है जब सेशन जज ने भरी अदालत में अपना फैसला सुनाया था। तमाम गवाहों के बयानात व दोनों पक्षों के विद्वान अधिवक्ताओं के द्वारा प्रस्तुत किए गए तथ्यों एवं स्वयं अभियुक्त के द्वारा अपराध की स्वीकृति के आधार पर यह अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि अभियुक्त सुधीर मिश्र वल्द स्वर्गीय दिवाकर मिश्र उम्र 40 वर्ष ने अपनी धर्मपत्नी श्रीमती उषा सिंह एवं मनोज कुमार की हत्या की है। अतः यह अदालत अभियुक्त सुधीर मिश्र को उम्र कैद की सज़ा सुनाती है। अभियुक्त इस अदालत के फैसले के खिलाफ माननीय उच्च न्यायालय में अपील कर सकता है। मैं अपनी उशी को अब भी बहुत चाहता हूँ। हमारा प्रेम विवाह हुआ था वर्षों पहले। तब मैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एमएससी फाइनल ईयर का स्टूडेंट था और अपने माता पिता के मित्र उशी के डैडी की कोठी के एक कमरे मैं अपनी उशी को अब भी बहुत। उसने इंटरमीडिएट में गणित विषय चुन रखा था। वह मुझसे चार वर्ष छोटी थी। मैं उसे उशी कहकर पुकारता और जब तब उसके गोरे मुखमंडल पर उसकी बिल्लौरी आंखें होने के कारण पूसी कहकर चिढ़ाता था। एक दिन उसके डैडी, जिन्हें मैं अंकल कहा करता था, ने उशी को गणित पढ़ा देने के लिए कहा। उशी के डैडी मेरे पिताजी के घनिष्ठ मित्रों में से थे, अतएव मुझे उनके यहाँ रहते हुए किसी भी प्रकार की असुविधा नहीं थी। मैं सिंह परिवार के सदस्य के रूप में रहता था। तब मैं 21 वर्षीय शर्मीला, स्वस्थ, सुंदर, हंसमुख नवयुवक हुआ करता था। उशी उस समय इंटरमीडिएट की अंतिम वर्ष की छात्रा थी। वह अपने मम्मी डैडी की इकलौती संतान थी। स्वभाव से चंचल, अप्रतिम सुंदरता के साथ ही उसकी आवाज़ भी बहुत मीठी थी।
मैं उसे प्रतिदिन नियमित एक घंटे गणित के सवाल हल कराने लगा। उशी पढ़ने में आम लड़कियों से काफ़ी तेज थी। एक बार समझा देना ही उसे पर्याप्त होता था। कभी कभी तो वह उल्टे मुझे ही सवाल हल करने का दूसरा तरीका बता देती थी। अतः मुझे पहले से ही तैयारी करके उसे पढ़ाना पड़ता था। गणित के सवाल हल कराते कराते कब मेरे दिल में उशी के प्रति प्रेम की पौध पनपने लगी, मुझे कुछ पता नहीं चला। अक्सर उसकी हँसी, खिली श्वेत दंत पंक्ति और गालों पर उभरी मुस्कान मेरे हृदय में उतर जाती। मैं अधिकतर उशी के बारे में ही सोचता रहता। उशी को पढ़ाते पढ़ाते लगभग एक वर्ष होने को आ रहा था। कभी याद नहीं पड़ता कि मैंने उसको स्पर्श भी किया हो। इस तरह एकाएक उसका मेरे सीने से लग जाना मेरे लिए घोर आश्चर्य की बात थी। यद्यपि मेरे मन में कई बार इच्छा ने जन्म लिया था कि मैं उसका स्पर्श किसी न किसी बहाने करूँ। संकोची स्वभाव के कारण मैं उसी से अपना प्रेम अभिव्यक्त करने की हिम्मत नहीं जुटा पाया। मैंने उसके सिर पर अपना बायां हाथ रख दिया। वह मुझसे और चिपट गई। कुछ पल के लिए मैंने उसे अपनी बाहों में भर लिया। फिर अपने से अलग करते हुए पूछा, उशी, क्या बात है? मैंने उसकी ठुड्डी में हाथ रखकर उसके चेहरे को ऊपर किया तो देखा उसकी आँखों से अविरल अश्रुधारा बह रही थी। मैं उसे रोते देखकर घबरा गया। क्या बात है? मैंने उससे पुनः पूछा, परंतु वह मौन रही। मैं कुछ नहीं समझ पा रहा था, आखिर वह क्या चाहती है। मैं सोच ही रहा था कि वह अपनी मुट्ठी में दबोचे हुए एक मुड़े तुड़े कागज के टुकड़े को मेरे कुर्ते की जेब में डालकर भाग गई। जब मैंने उस कागज पर लिखे वह चार शब्द पढ़े थे, हमें आपसे प्यार है, मुझे कितनी अपरिमित खुशी हुई थी, मैं बता नहीं सकता। मैंने बीसियों बार उन चार शब्दों को पढ़ा था। मेरा शरीर हवा में तैर सा रहा था और हृदय प्रसन्नता से इतना भर उठा था कि लगता था अब प्राण निकले। मैंने छत पर जाने का निश्चय किया और आंटी आंटी पुकारता अंदर चला गया, परंतु आंटी का कोई जवाब नहीं मिला। आँगन से छत की ओर जाने वाले जीने की सीढ़ियों पर मैं तेजी से अपने कदम बढ़ाता हुआ जा रहा था। जल्दबाजी के कारण मैंने जीने से नीचे उतरती उशी को नहीं देख पाया। फलस्वरूप हम दोनों में जबरदस्त टक्कर हो गई। मैं अपने आप को संभाल न सका और उशी सहित पीठ के बल नीचे आँगन में गिर गया। उसके बाद मुझे कुछ याद नहीं रहा। दिन ढल जाने और सारी रात बीत जाने के बाद सुबह की पहली किरण के साथ मेरी बेहोशी टूटी। दिन दूना रात चौगुना बढ़ता गया। अब हालात यह हो गए थे कि लंबी छुट्टियों में अपने घर जाने की इच्छा नहीं होती थी। खुशी को देखे बिना कुछ एक घंटा बीत जाने पर अजीब सी बेचैनी होने लगती थी। हम दोनों के बीच पवित्र प्रेमियों का प्यार था। हम दोनों बहुत कुछ अपनी अपनी आँखों से कह जाते थे। मुझे आंटी जी बहुत चाहती थी। शायद उनकी इच्छा एक पुत्र पाने की रही थी। मुझमें वह अपना पुत्र ढूंढा करती थी। कभी कभी मुझे यह सोचकर बेहद ग्लानि होती थी कि माता पिता के समान अंकल जी व आंटी जी की इकलौती पुत्री से मैं छिपकर प्यार कर रहा हूँ। क्या मैं उन्हें धोखा नहीं दे रहा हूँ, जो हम दोनों के बीच बड़े भाई व छोटी बहन जैसा पवित्र रिश्ता समझते हैं। समय कुछ आगे खिसका। मैंने एमएससी गणित विषय से प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की और उशी ने इंटरमीडिएट बोर्ड की परीक्षा में अपने कॉलेज में टॉप किया। एमएससी की डिग्री लेने के बाद मैं प्रतिस्पर्धात्मक परीक्षाओं की तैयारी में जुट गया और उशी ने कॉलेज ज्वाइन कर लिया। एक वर्ष बाद ही मैं भारतीय रिजर्व बैंक में प्रोबेशनरी ऑफिसर के पद पर चुन लिया गया। मैंने रिजर्व बैंक में ज्वाइन भी कर लिया था। मेरे इस चयन से जहां मेरे माता पिता व उशी के मम्मी डैडी प्रसन्न थे, वहीं उशी से बिछड़ने का मुझे बेहद दुख था, मुझे बेहद दुख था। मैं उसकी जुदाई सहन कर पाने में असमर्थ था। यही कारण था कि प्रोबेशनरी ऑफिसर की अधूरी ट्रेनिंग बीच में ही छोड़कर मैं वापस उशी के पास आ गया। मैंने सबसे बहाना किया कि मैं यहाँ नौकरी नहीं कर पाऊँगा, मैं आईएएस की परीक्षा में बैठूँगा, जिसकी तैयारी नौकरी में रहते नहीं कर सकता हूँ। सभी ने मुझे अपने ढंग से समझाया, पर मेरे सामने किसी के न चली। अंततः मेरे तर्क के सामने सभी को झुकना पड़ा। आईएएस के प्रथम प्रयास में ही यद्यपि मैंने लिखित परीक्षा पास कर ली, परंतु साक्षात्कार से आगे नहीं बढ़ पाया। उस दिन मुझे उशी ने बहुत समझाया था। अपना चयन न होने पर मैं बहुत उदास था। एक वर्ष बाद मैंने पुनः आईएएस की परीक्षा दी, परंतु पहले जैसी स्थिति इस बार भी रही। मैं हताश हो उठा। उन हताशा भरे दिनों में उशी ने मुझे सहारा दिया। उशी के ही सतत प्रयास से मेरा चयन कुछ ही माह बाद पीसीएस में हो गया। आंटी जी कुछ पल अपलक मेरे चेहरे की ओर देखती रहीं, फिर हम दोनों को उन्होंने अपने गले से लगा लिया और आशीर्वाद दिया। और फिर वह प्रतीक्षित दिन भी आया जब हम दोनों दाम्पत्य सूत्र में बंध गए। दुल्हन के रूप में उशी स्वर्ग से उतरी कोई अप्सरा लग रही थी। वह पहले से कुछ लंबी और तंदुरुस्त हो गई थी। मैंने उसे किशोर अवस्था से देखा था। दुल्हन के रूप में देखकर मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि वह इतनी सुंदर लगेगी। फूलों से महकती सेज पर हम दोनों एक दूसरे में सारी रात भीगते रहे। बीते चार वर्षों की कठिन तपस्या के बाद प्राप्त वरदान को हम दोनों पा रहे थे। मेरी प्रेयसी, मेरी पत्नी उशी मेरी बाहों में रात भर सारी जिंदगी के लिए बन चुकी थी। हम दोनों की सुहाग रात कुछ घंटों की नहीं थी। हनीमून के उन सुहावने दिनों में हम हर रात हमारे लिए सुहाग रात थी और हर दिन सुहाग दिन था।
मैंने डिप्टी कलेक्टर के पद पर नियुक्ति लेने के बाद पूरे तीन माह का अवकाश ले लिया था। उन तीन माह में हम दोनों ने भारतवर्ष के अनेक धार्मिक व दर्शनीय स्थलों का भ्रमण कर डाला। विभिन्न मौकों के सैकड़ों फोटो खींच चुके थे। उसी को फोटोग्राफी का बहुत शौक था। भारत भ्रमण के बाद जब हम दोनों वापस लौटे तो हम सिर्फ दो नहीं रह गए थे, बल्कि हम दोनों के प्यार ने एक नन्हे पौधे को उसी के गर्भ में अंकुरित कर दिया था। जी हाँ, वह मेरी प्यारी बेटी श्वेता है, जो इस समय पंद्रह वर्ष की छोटी उम्र में अपने ग्यारह वर्षीय छोटे भाई शशांक के साथ दुखों के सागर में डूब उतरा रही है। मेरे दोनों बच्चे अपने नाना नानी के पास इलाहाबाद में भौतिक सुख सुविधाओं से पूर्ण उनकी आलीशान कोठी में रह रहे हैं, किंतु जिस सामाजिक और मानसिक यंत्रणा को वे दोनों इस छोटी उम्र में झेल रहे हैं, उन दोनों अबोध बच्चों के लिए कितना असहनीय और कष्टकारी है, यह मैं उनका अभागा पिता भली भांति समझ रहा हूँ। मैं अपने आप बीती समस्त बातों को इस डायरी के पन्नों पर इसलिए भी लिख रहा हूँ कि कम से कम मेरे बच्चे समाज के दूसरे लोगों की तरह अपने पापा को अपनी माँ की नृशंस हत्या एवं उसका हत्यारा न समझें, बल्कि वे वास्तविकता से परिचित हों। जागते रहो, संतरी की आवाज़ दूर कहीं घंटाघर के साथ रात्रि के दो बजने की आवाज़ के साथ घुल मिल गई। मेरे सुखद दाम्पत्य जीवन में ग्रहण लगना तब प्रारंभ हुआ जब मेरा बेटा शशांक पाँच वर्ष का रहा होगा। उस समय मेरी पोस्टिंग फतेहपुर के उप संचालक चकबंदी के पद पर हुई थी। यहीं पर मनोज ने नायब तहसीलदार के पद पर नियुक्ति पाई थी। वह मेरी तरह इलाहाबाद का पढ़ा हुआ प्रतिभा संपन्न ऊंचा पूरा गौरवर्ण नवयुवक था, जिसके अंदर बहुत कुछ कर गुजरने की ढेर सारी इच्छाएं थी। वह अपनी वर्तमान नौकरी से संतुष्ट नहीं था और आईएएस बनना चाहता था, जिसकी तैयारी व मार्गदर्शन की गरज से वह यदा कदा मेरे पास आता रहता था। उसकी वाकपटुता और हाजिर जवाबी प्रशंसनीय थी। वह स्वभाव से सरल व मिलनसार था, जिसके कारण वह जल्दी ही मुझसे व मेरे परिवार से इस तरह घुल मिल गया जैसे उससे हमारा कोई नज़दीकी रिश्ता हो। शीघ्र ही मनोज मेरे बच्चों का मामा बन गया। उसी ने रक्षाबंधन के अवसर पर उसे राखी बांधकर अपना धर्म भाई बना लिया। श्वेता व शशांक के मित्र भी उसे मामा कहकर पुकारने लगे। उसी के कोई सगा भाई तो था नहीं, वह मनोज को अपने भाई के रूप में पाकर खुश थी, जो उससे उम्र में आठ दस वर्ष छोटा था। मैं अपनी उशी को जीवन के प्रत्येक कोण में तृप्त व खुश देखना चाहता था। एक भाई की कमी थी जो उसे वर्षों से सालती चली आ रही थी, वह मनोज ने पूरी कर दी थी।
यहाँ तक तो सब ठीक रहा, परंतु दूसरे रक्षाबंधन के आने के कुछ दिन पूर्व एक रात जब उशी मेरी बाहों में बंधी थी, तब बातों ही बातों में एकाएक मनोज के बारे में बात करने लगी। वह मनोज की तारीफ पर तारीफ किए जा रही थी। यह तारीफ एक भाई की तारीफ न होकर एक सुंदर पुरुष की तारीफ स्पष्ट प्रतीत हो रही थी। मैं झुंझलाया। मेरे झुंझला उठने से वह शांत हो गई और हम दोनों सो गए। रक्षाबंधन के ठीक पहली रात उशी ने सोने से पूर्व मुझसे कहा कि वह कल मनोज को रक्षाबंधन पर राखी नहीं बांधेगी। मेरा माथा ठनका। मुझे उस रात का स्मरण हो आया जिस रात उशी मनोज की प्रशंसा कर रही थी। मेरे द्वारा कारण पूछने पर उशी ने भावुक होकर कहा, मनोज के प्रति उसके सेंटिमेंट्स बदल चुके हैं, क्या वह भाई नहीं रहा? मैंने वैसे ही प्रश्न किया। हाँ, वह बोली, भाई नहीं रहा तो क्या वो तुम्हारा प्रेमी हो गया है? मैंने बिना सोचे समझे कह दिया। हाँ, वह तपाक से बोली। मुझे इस उत्तर की कतई उम्मीद नहीं थी। एक पल के लिए मेरे ऊपर गाज से गिरी। मेरी नींद काफूर हो गई। उशी न तो झूठ बोलती थी और न ही झूठ छिपाती थी। मजाक में भी वह झूठ का सहारा नहीं लेती थी। तब क्या उसने जो कहा वह सच है? मेरे मन को विश्वास नहीं हुआ। मैंने पुनः स्पष्ट जानने की गरज से प्रश्न किया, क्या कहा तुमने? हाँ, मनोज के प्रति मेरी भावनाएं बदल गई हैं। वह मुझे वैसे ही अच्छा लगने लगा है जैसे तुम, उसी दृढ़ता से बोली। मेरी आंखों से कब अश्रुधारा बह निकली मुझे कुछ पता नहीं चला। मेरा गला रुंधने लगा। तभी मैंने महसूस किया कि उशी मेरे सिर पर मेरे बालों में हाथ फेर रही है, उंगलियों से कंघी कर रही है। मेरे गालों पर बह रहे आंसुओं के गीलेपन ने उसे मेरे रोने का आभास दे दिया और वह उठकर बैठ गई। मैंने उसे अपने सीने से भींच लिया। उशी, मैं तुम्हें अपने प्राणों से भी अधिक चाहता हूँ। तुम्हारे अलावा संसार में मैंने किसी को नहीं चाहा। मैं ये कदापि सहन नहीं कर सकता कि तुम किसी और को चाहो। मुझ पर तुम्हारा और तुम पर मेरा संपूर्ण अधिकार है। हम दोनों के बीच किसी तीसरे की उपस्थिति असंभव है। मैं रो रहा था। सुधीर, मुझे माफ़ कर दो। मैं तुम्हारी अपराधिनी हूँ। मैं भटक गई थी। मनोज को अभी कुछ पता नहीं है कि मैं उसके प्रति क्या सोचने लगी हूँ। मैं उसे मन ही मन चाहने लग गई थी। प्लीज़ रो मत, मुझे माफ़ कर दो। मैं तुम्हारी, सदा तुम्हारी ही रहूँगी। मुझ पर केवल तुम्हारा ही अधिकार है। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। अगले दिन रक्षाबंधन था। हम दोनों रात की घटना लगभग भुला चुके थे। मनोज पहले की तरह आया। हर्षोल्लास के साथ रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया गया। उशी ने मनोज को राखी बांधी। श्वेता ने अपने छोटे भाई शशांक को राखी बांधी। पूरा दिन त्योहार में व्यतीत हुआ।
सरकार ने मुझे स्थानांतरित कर एडीएम परियोजना के पद पर मेरठ भेज दिया। अपने स्थानांतरण को रुकवाने के मेरे तमाम प्रयास निरर्थक गए। इस प्रक्रिया में एक माह की मेडिकल लीव भी बेकार चली गई। दोनों बच्चों के स्कूल में पढ़ाई शुरू हो चुकी थी। इस उम्मीद के साथ कि मैं दो माह बाद इलाहाबाद या उसके आसपास के जनपद में वापस किसी मैदानी जगह अपना स्थानांतरण करवा लूँगा। मैंने मेरठ जाकर ज्वाइन कर लिया और अपने परिवार को फतेहपुर में ही रहने दिया, लेकिन स्थानांतरण वापसी के मेरे सारे प्रयास असफल रहे। इस तरह छः माह बीत गए। इन बीते छः माह में मैं माह में एक या दो बार ही फतेहपुर अपने परिवार के पास पहुँच पाता था। बच्चों की वार्षिक परीक्षाएँ निकट थीं, अतः मैं पंद्रह दिन का अवकाश लेकर फतेहपुर आ गया। एक दिन श्वेता ने मनोज की शिकायत करते हुए मुझसे कहा, पापा, मनोज मामा मुझे अच्छे नहीं लगते, वह आपकी अनुपस्थिति में मम्मी को बहुत तंग करते हैं। श्वेता के इस बुलाने की बात जब मैंने उशी से कही तब वह बिल्कुल नकार गई। मैंने भी बात आगे नहीं बढ़ाई, परंतु मेरा मन पहले की भांति शंकित एवं अशांत हो उठा। छुट्टियाँ समाप्त होने के बाद मैं वापस मेरठ आ गया, जहाँ पर मेरे मन मस्तिष्क में श्वेता के उलाने भरे शब्द गूंजते रहे। अगले दिन प्रातः मैं परेशानी की हालत में वहीं लॉन में टहल रहा था कि ऑटो रिक्शा सड़क पर आकर रुका, जिसमें से उशी, मनोज व बच्चों के साथ उतरी। उशी व मनोज मुझे अचानक आया देख चौंक पड़े, जबकि दोनों बच्चे मुझसे लिपट गए। मनोज ने मेरी कुशलक्षेम पूछ उसी ऑटो रिक्शा में बैठकर वापसी कर ली। न ही उशी मुझसे कुछ बोली और न ही मैंने तब उससे कुछ पूछना ठीक समझा। रात जब बच्चे अपने कमरे में जाकर सो गए तब मैंने उशी से पूछा, कल तुम सब कहाँ गए थे? मैं यहाँ कल का आया हूँ, मुझे सारी रात बाहर बरामदे में गुजारनी पड़ी, तुम कहाँ चली गई थी? मैंने मनोज के साथ जाने की बात जानबूझकर नहीं की। सो गई हो क्या? मैंने नाइट लैम्प जलाते हुए कहा। नहीं, जाग रही हूँ। उसने हाथ बढ़ाकर नाइट लैम्प बंद करते हुए पहली बार जवाब दिया। फिर तुम मेरे प्रश्न का जवाब क्यों नहीं दे रही हो? कानपुर गए थे? क्यों? बच्चों के पेपर समाप्त हो चुके थे और उन्होंने जुरासिक पार्क फिल्म देखने की जिद ठान ली थी। अच्छा, मनोज भी साथ गया था क्या? मैंने पहली बार मनोज के बारे में पूछा। हाँ। तुम लोग कल रात में ही वापस क्यों नहीं आए? कानपुर में रात बिताने की क्या ज़रूरत थी? हम लोग इवनिंग शो चूक गए थे, फिर चिड़ियाघर देखने के बाद नाइट शो में जुरासिक पार्क फिल्म देखी। देर रात तक फतेहपुर के लिए कोई साधन नहीं मिला, फिर हमें वहीं रुकना पड़ा। अच्छा, कहाँ पर रुके थे तुम लोग?
होटल के डबल रूम सेट में पहुंचकर श्वेता ने पूछने पर बताया, पापा, पिक्चर देखने के बाद हम लोगों ने खाना खाया था। खाना खाने के बाद मनोज मामा ने मुझे व शशांक को मिठाई खाने को दी थी। फिर हम दोनों सो गए थे। आगे मैंने उससे कुछ न पूछा और वापस फतेहपुर आ गया। बच्चों को मिठाई में नींद की गोली मिलाकर दी गई होगी, जिससे वह अपनी माँ का घृणित रूप न देख सकें। मेरा मन उद्वेलित होता गया। हमारा वर्षों के प्यार का महल वासना के एक झोंके में भर भरा कर गिर चुका था। उशी सारे दिन चुप रही, वह मुझसे कुछ न बोली। हम दोनों के मध्य की यह शांति आने वाले भूचाल का संकेत दे रही थी। रात मैंने उशी से अपने मन की भड़ास निकाली। उशी, तुमने मुझमें ऐसी क्या कमी पाई जो शुद्ध वासना के वशीभूत मनोज से संबंध जोड़ बैठी? बोलो, तुम अपनी सफ़ाई में क्या कहना चाहती हो? मैं तैश में बोला, कुछ नहीं। तब क्या यह सही है जो मैं इस समय सोच रहा हूँ और तुम कानपुर जाकर पता करके आया हूँ? हाँ, वह पलंग पर उठकर बैठ गई। घुप अंधेरे में उसकी काया मुझे स्पष्ट दिखाई दे रही थी। तुमने ऐसा क्यों किया? मैं उस रात तुमसे जो वादा किया था कि मनोज को तुम भाई के अलावा और किसी रूप में नहीं देखोगी, फिर फिर ऐसा क्यों किया उशी? आखिर क्यों? परिस्थितियां ही ऐसी बन गई थी। झूठ, सफ़ेद झूठ। परिस्थितियां पैदा किसने की? मैं तिल मिलाया। झूठ नहीं, यह सच है। मैं कानपुर में कतई रुकना नहीं चाहती थी, परंतु वापसी के लिए कोई साधन नहीं मिला, फिर वहां रुकना पड़ गया। हो सकता है मनोज की पहले से ही योजना रही हो। तभी तभी क्या? मैं उसी के मुंह से सुनना चाहता था। तभी होटल में मनोज ने हम सभी को मिठाई में कुछ मिलाकर खिला दिया, जिससे मुझे अपना होश नहीं रहा। और और क्या? और और जब मेरी नींद टूटी तो मैंने अपने आप को निर्वस्त्र मनोज की बाहों में पाया। वह मुझे भोग कर खर्राटे भर रहा था। यह सुनते ही मुझे गहरा धक्का लगा, मानो एक साथ सैकड़ों बिजलियां तड़क कर मेरे ऊपर समा गई हों। कुछ देर के लिए मेरे मुंह से बोल नहीं निकला। मैं परेशान हो उठा। तुमने जागने पर क्या किया? मैं थूक गुटकते हुए बोला। क्या करती? मनोज के प्रति मेरे मन में किसी कोने में दबी प्रेम की पौध को सिंचित होने का मौका मिला और मैं अपने आप को रोक न सकी। मैं रोमांच और उत्तेजना से भर उठी। मैंने मनोज को जगाया। उसने मुझे बेहोश कर मेरे अनजाने में मुझे निद्रावस्था में भोगा था। मैंने उसे जागृत अवस्था में भोगा। चटाक चटाक उशी के दोनों गालों पर मेरे हाथ स्वतः पहुंच गए। निर्लज्ज, बेशर्म, शर्म नहीं आती तुम्हें अपनी इस बेहयाई पर? तुम डूबकर मर क्यों नहीं गई? तुम इतनी हद तक गिर सकती हो, मैं सोच भी नहीं सकता।
उशी के शरीर में कोई हरकत नहीं हुई। वह और पिटने की प्रतीक्षा करने लगी, पर मैंने दोबारा उस पर हाथ नहीं उठाया। मैं गुस्से की हालत में बहुत कुछ अंट शंट बकता रहा, जिसे वह सुनती रही। मुझे अपने आप पर बहुत रोना आ रहा था। मैं गुस्से की हालत में बहुत कुछ अंट शंट बकता रहा, जिसे वह सुनती रही। मुझे अपने आप पर बहुत रोना आ रहा था। अगले दिन मैं श्वेता और शशांक को मेरठ ले जाने के लिए तैयार किया। बीती घटनाओं से अनभिज्ञ मेरे दोनों अबोध बच्चे छुट्टी होने के कारण और दीर्घ प्रतीक्षित मेरठ जाने की इच्छावश मेरे साथ चलने के लिए तुरंत तैयार हो गए। प्रातः बिस्तर पर ही उशी ने मुझसे कहा था, सुधीर तुम मुझे तलाक दे दो, मैं तुम्हारे बिना तो जिंदा रह सकती हूँ, पर मनोज के बिना एक पल भी जीवित नहीं रह सकती। तुम भी किसी और से शादी कर अपना नया जीवन शुरू करो, बच्चों को बोर्डिंग में भेज दो। उशी को मैं मनी मन त्यागने का संकल्प ले चुका था। मैं उसकी परवाह किए बिना कि वह आगे क्या करेगी, अपने दोनों बच्चों को लेकर मेरठ चला आया। धीरे धीरे एक माह बीत गया। बच्चे अपनी माँ को याद करने लगे, वह उसे मेरठ लाने की जिद करने लगे। धीरे धीरे उसका धैर्य जवाब देने लगा और मैं नित नए बहाने गढ़कर अंदर ही अंदर घुलता रहा। पद, पैसा, समाज में प्रतिष्ठा क्या नहीं था मेरे पास, सिवाय एक पत्नी के, जो शारीरिक वासना को प्राथमिकता देकर अपने बच्चों व मुझसे दूर किसी और की हो चुकी थी। हमारे सुखद दाम्पत्य जीवन को पूर्ण ग्रहण लग चुका था। मेरे अंदर जीने की इच्छा समाप्त हो चुकी थी, परंतु बच्चों के कारण मर भी नहीं सकता था। मैंने एक रिवॉल्वर खरीदी और बच्चों को यह बताया कि मैं टूर पर जा रहा हूँ और फतेहपुर आ गया। मनोज उसी के साथ रहने लगा था। मुझे एकाएक आया देख दोनों चौंके नहीं और ना ही उनमें कोई परिवर्तन आया। उन दोनों को प्रसन्न देख मेरे तन बदन में आग लग गई, परंतु मैंने अपने आप को संयत किया। मनोज ने मेरे हालचाल पूछे, शशांक व श्वेता के बारे में पूछा। उशी मुझसे बिना दृष्टि मिलाए अंदर चली गई। मैंने ब्रीफकेस से रिवॉल्वर निकाल लिया और उसे मनोज की कनपटी पर लगा दिया। हैंड्स अप मनोज, तुम्हारा खेल अब खत्म हुआ। गद्दार, नीच कमीने, तूने जिस थाली में खाया उसी में छेद किया। पापी, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, तुझे जीने का कोई अधिकार नहीं, कुत्ते, मैं गुस्से में भरकर बोला। मनोज की घिग्गी बन गई, वह भय से कांपने लगा। साले, मेरी पत्नी को मुझसे छीन मेरी सामाजिक प्रतिष्ठा को धूल में मिला देने पर तू तुला है। तू उशी को बहुत प्यार करता है ना? बोल। मैंने अपनी जेब में रखी दूसरी पिस्तौल निकालकर मनोज को पकड़ाकर कहा, ले पकड़ यह पिस्तौल, तू उशी को गोली मार, नहीं तो मैं तुझे गोली मारता हूँ। बोल, तू मारता है या मैं तुझको गोली मारूं? बोल कमीने।
मैंने मनोज की कनपट्टी में अपना रिवॉल्वर गड़ाते हुए तेज स्वर में कहा। मनोज फर्श से उठकर भागने के उपक्रम में था। मैंने उसके ऊपर रिवॉल्वर तान कर कहा, कायर पापी, तू वहीं पड़ा रह, किसी मुगालते में न रहना, इस रिवॉल्वर की सारी गोलियाँ असली हैं। मैं उसी की तरफ देखता हुआ बोला, क्या तुम अब भी इस विश्वासघाती के साथ रहना चाहती हो? उसी बिलख कर रो पड़ी, मेरे पैरों से लिपट गई। नहीं नहीं, मैं पापिन हूँ, मैंने तुम्हारे साथ बेवफाई की है, मैंने अपने बच्चों को धोखा दिया है, मैं तुम्हारे जैसे देवता के लायक नहीं रही, अब मुझे जीने का कोई अधिकार नहीं, चला दो मुझ पर गोली, मैं अब और जीना नहीं चाहती। उसने घृणा से फर्श पर औंधे पड़े मनोज के ऊपर थूक दिया। अपने प्राणों की भीख पाकर मनोज वहां से ऐसे भागा जैसे शेर की मान से जान बचाकर खरगोश भागता है। अगली सुबह फतेहपुर के उस मकान में ताला लगाकर मैं उसी को मेरठ ले आया। बच्चे अपनी माँ को पाकर बेहद प्रसन्न हुए। ईश्वर की कृपा से मुझे इसी समय अपना स्थानांतरण पत्र बनारस के लिए प्राप्त हुआ। अगले दो दिन में हम सब बनारस आ गए। दिन महीने पूर्व सुखमय बीतने लगे। दो वर्ष बनारस में रहने के बाद मेरा स्थानांतरण इलाहाबाद के लिए हो गया। हाँ, तो अब आगे दुर्भाग्य ने हमारा पीछे नहीं छोड़ा। नियति ने ऐसी परिस्थितियां ला दी जो मेरे लिए आगे चलकर अभिशाप बन गई। इलाहाबाद में हमें आए अभी एक वर्ष भी नहीं बीता था कि मनोज एसडीएम के पद पर स्थानांतरित होकर इलाहाबाद आ गया। उसका सरकारी आवास हमारे सरकारी बंगले से ज़्यादा दूर न था। बच्चे अपने तथाकथित मामा जी को पाकर अत्यंत प्रसन्न हो गए, जो पूर्व घटनाक्रम से अनभिज्ञ थे। हाँ, मेरी व उशी की स्थिति विकट हो गई। हम दोनों मनोज से कटे कटे रहते, वह भी हम लोगों से किनारा किए रहता। अब हम लोग वहाँ नहीं रहना चाहते थे क्योंकि प्रमोद वहाँ पर उसका घर पास था। उसके पश्चात हम प्रमोद वन में उशी के डैडी के पास पहुँच गए। हम लोग दो दिन बाद ही चित्रकूट घूमने गए और उनके पास प्रमोद वन में रुक गए। उशी के डैडी प्रमोद वन में आश्रम की व्यवस्था अवैतनिक रूप से देखते थे। चित्रकूट जहाँ शांत प्राकृतिक सुंदरता भरे आध्यात्मिक वातावरण में आंखों को शीतलता और आत्मा को शांति मिलती है। मैं उशी की विचलित अवस्था को देखकर एवं उसकी सलाह पर इलाहाबाद से अपना स्थानांतरण अन्यत्र कराने का प्रयास करने लगा। मेरे दुर्भाग्य का समय उस काली रात से आरंभ होता है जब मैं अपने स्थानांतरण के सिलसिले में लखनऊ से वापस इलाहाबाद आ रहा था। दुर्भाग्यवश उस रात गंगा गोमती एक्सप्रेस निर्धारित समय से काफ़ी विलंब से प्रयाग रेलवे स्टेशन पहुंची।
रात्रि के कोई ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे का समय हो रहा था। मैंने ऑटो रिक्शा वाले का किराया चुकाया और कोठी का बाहरी गेट खोलकर अंदर चला गया। गेट पर ताला संभवतः मेरे आने की उम्मीद में नहीं लगाया गया था, किंतु गेट को केवल उड़का पाया देखकर मुझे उसी की लापरवाही में बहुत क्रोध आया। अंदर कोठी की सारी लाइटें जल रही थी। हाल में तेज टीवी चलाने की भला क्या तो कह। उशी व बच्चों को चौंकाने के उद्देश्य से मैंने कॉल बेल भी नहीं बजाई और ड्राइंग रूम में होता हुआ हॉल में पहुँचा तो मेरा माथा ठनका। उम्मीद के विपरीत हाल में कोई नहीं था, जबकि टीवी चल रहा था। बच्चों व उशी के प्रति मेरी नाराजगी बढ़नी स्वाभाविक थी। मैं गुस्से के हालत में हॉल पार करके बेडरूम में पहुँचा तो मेरे होश उड़ गए। मेरे पैरों के नीचे से जमीन खिसकने लगी। मेरा दिल बैठा जा रहा था। जो कुछ मेरी आँखें देख रही थीं वह शर्मनाक था। मनोज पर मनोज व उशी बेड पर आपत्तिजनक स्थिति में थे। उशी का मुंह दूसरी ओर था, जबकि मनोज उसके अर्धनग्न शरीर पर झुका हुआ था। मनोज लगभग अपने कपड़े पहन चुका था। उशी पहले की तरह दूसरी ओर बेड पर चित पड़ी थी। मेरे हृदय में उस समय दोनों के प्रति घोर नफरत और हिंसा भरी हुई थी। मैंने बिना किसी संबोधन के या पूर्व चेतावनी दिए मनोज के ऊपर फायर कर दिया। वह दरिंदा ठीक से चीख भी नहीं पाया था। रिवॉल्वर की गोली उसके भेजे को भेद गई। उसका शरीर एक पल के लिए हवा में लहराया, फिर वह वहीं फर्श पर ढेर हो गया। मैं इस हड़बड़ाहट में अपने बच्चों को भूल चुका था। बच्चों का आभास उसी के इशारा करने पर हुआ। मुझे तत्क्षण बच्चों का ख्याल आया। किसी गंभीर आशंका से मेरा मन भर उठा। मैंने रिवॉल्वर फेंकी और तत्काल बेडरूम से सटे स्टोर रूम का दरवाज़ा खोला। मेरे दोनों बच्चे अंदर बेसुध पड़े थे, जिनके सिर से खून निकल रहा था। मैं किन कर्तव्य विमूढ़ था, कभी उसी की लाश देखता तो कभी बेहोश बच्चों को। भोर होते होते मेरी दुनिया लुट चुकी थी। मेरे दोनों बच्चों ने होश में आने के बाद जो कुछ मुझे बताया उसे सुनकर मुझे अपने आप से घृणा होने लगी। मैं अपने दुर्भाग्य पर फूट फूट कर रोता रहा। मेरे हाथों मेरी निर्दोष धर्मपत्नी उशी का मेरी जल्दबाजी के कारण जघन्य कत्ल हो गया था, जिसके लिए मैं अपने आप को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगा। श्वेता ने जो बताया उसके अनुसार मेरी अनुपस्थिति में रात जब वे माँ दुर्गा की झांकी देखकर वापस लौट रहे थे तो रास्ते में मनोज मामा मिले, जो मम्मी के द्वारा सख्ती के साथ मना करने पर भी कोठी में हमारे साथ चले आए। कोठी में कोई दूसरा नौकर चाकर नहीं था। चौकीदार को भी मम्मी ने नवरात्रि का त्योहार होने के कारण छुट्टी दे रखी थी।
मेरी
स्थिति पागलों जैसी हो गई। मैंने उठाकर बेडरूम में ले आया और पानी के छींटे उनके मुंह पर मारने लगा। मेरी बेटी श्वेता कुछ देर बाद होश में आ गई। वह पापा कहकर मुझसे लिपट गई, किंतु अगले ही पल अपनी मम्मी को खून में लथपथ देखकर पुनः बेहोश हो गई।
अब तक आपको गंगा गोमती से वापस आ जाना चाहिए था, किंतु आप भी नहीं आए थे। हम दोनों बहन भाई बिना कुछ जाने समझे हाल में आ गए और टीवी में आ रहे प्रोग्राम देखते हुए आपकी प्रतीक्षा करने लगे। दूसरे कमरे में मम्मी व मामा जी में किसी बात को लेकर झगड़ा होने लगा। मैं व शशांक मम्मी वाले कमरे में गए। वहाँ पर मम्मी ने मनोज मामा के गाल पर एक तेज थप्पड़ मारकर उन्हें डांट कर गेट आउट कहा था। हम दोनों भाई बहन को सोच पाते, इससे पहले मनोज मामा ने मेरे व शशांक के सिर को दीवार से टकरा दिया। उसके बाद हमें कुछ याद नहीं क्या हुआ। जब मुझे पहली बार होश आया तब आप आ चुके थे और मम्मी को मैंने खून से लथपथ देखा। हुआ यह था कि दोनों बच्चों को बेहोश करने के बाद उस दरिंदे मनोज ने उसी के साथ जोर जबरदस्ती करनी चाहिए, जिसका विरोध करने के कारण उसने उसी का सिर दीवार में टकरा दिया और बेहोश उसी को बेड पर लिटाने के बाद उसकी इज्जत लूटने लगा। उसी समय मैं वहां पहुंच गया। आगे जो हुआ वह पीछे लिख चुका हूँ। काश मैं पाँच मिनट पहले पहुंचा होता। उसी की हत्या का कलंक लिए मैं आगे के जीवन को जीने की इच्छा त्याग चुका हूँ। अपनी मृत्यु के बाद मैं उसी से माफ़ी मांगने उसके पास जाऊंगा। काश मनोज को गोली मारने के बाद मैं उसी को ठीक से देख पाता, पर कहाँ। उस समय तो मेरी आंखों के सामने घृणा और बदले की पट्टी चढ़ी हुई थी। जागते रहो, फिर संतरी की आवाज़ गूंजी। मैंने अपनी बाईं कलाई में पेन की निब से गहरा घाव कर लिया है। अपनी कलाई की नस को इसी पेन की निब से मैंने किसी तरह काट लिया है। खून बहना शुरू हो चुका है। जब तक खून बहता रहेगा मेरी आंखें झपकेंगी नहीं, तब तक मैं लिखते रहना चाहता हूँ। प्रिय उशी, मैं अपने अपराध की क्षमा मांगने तुम्हारे पास पहुँच रहा हूँ। मेरे अपराध के लिए कानून ने मुझे जो सज़ा दी है वह बहुत कम है। तुम्हारे बिना जीवन स्वयं में बहुत बड़ी सज़ा है। मैं तुम्हारे बिना इस संसार में जीवित नहीं रह सकता हूँ। मुझे माफ़ कर देना। मेरे प्रिय बच्चों, तुम भी अपने सौभाग्य पापा को माफ़ कर देना, जो तुम दोनों को इस छोटी उम्र में अपने मम्मी पापा के बिना जीवन बिताने के लिए छोड़कर जा रहा है। श्रीमान जेलर साहब।
यदि यह कहानी आपको अच्छी लगे तो कृपया मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।